गुड मॉर्निंग बच्चों, I am Raju Thakre and welcome in Excellent Academy Kurhadi. आपका Excellent Academy Kurhadi में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों हम लोग केमिस्ट्री का लेक्चर देखने वाले हैं और केमिस्ट्री का हमारा चैप्टर स्टार्ट है aldehyde, ketones and carboxylic acid. और इसमें से हम लोगों का आज का जो टॉपिक है ये nucleophilic addition elimination, addition and elimination of aldehyde and ketones with ammonia derivative. मतलब हम लोगों को क्या करना है, nucleophilic एडिशन के साथ में उसके बाद में एलिमिनेशन भी करना है किसका, aldehyde और कीटोन का, और रिएक्शन करना है अमोनिया के derivative के साथ। तो बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है और इस टॉपिक को समझने के लिए बच्चों मैं हर बार की तरह आपको बता दूं, आपके सारे ब्राउजर्स बंद होने चाहिए और पूरा कंसंट्रेशन इस टॉपिक के ऊपर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि टॉपिक थोड़ा सा अलग है और टॉपिक जब अलग होता है तब जाकर के हमारा कंसंट्रेशन इंप्रूव करने की हमको बहुत सारी क्या होती है, ज़रूरत होती है। और मैं बहुत ईजी वे से आपको केमिस्ट्री लर्न करवाने का प्रयास करूँगा, बहुत ईजी तरीके से बताने का प्रयास करूँगा। और वीडियो के अंत में आपको वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा कि आपको चीज़ें समझ में आ रही है या नहीं आ रही है। और आपके कोई सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट में डाल दीजिएगा, मैं उनके ऊपर वर्क करके नेक्स्ट वीडियो बहुत बेटर तरीके से आपको बताने का प्रयास करूँगा। Specially, uh, regarding to the visualisation and, uh, explanation, इसके ऊपर मैं आप अपने सजेशंस दे सकते हो। जो सजेशंस के ऊपर में मैं वर्क करके उसको बेनि-, बेनिफिशियल एंड बेटर बनाने का क्या करूँगा, प्रयास करूँगा। बच्चों अगर आपको वीडियो के अंत में चैनल अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल का नाम मैंने दिया हो नीचे में आपके सामने मेंशन है, चैनल का नाम है Raju Thakre chemistry biology and science. इस चैनल को आप लोग क्या कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको नई नोटिफिकेशंस मिल सके। जब भी मैं नया वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन उसकी मिल सके। तो चलिए बच्चों आज के रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं और रिएक्शन को समझने का प्रयास करते हैं कि रिएक्शन कैसी है। मैं पहले ही बता रहा हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में ही कि इस रिएक्शन को थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से आपको नहीं लेना है, बड़े इजी वे से लेना है। मैं जितना बेटर तरीके से यानी ईजी तरीके से बताने का प्रयास कर सकता हूँ मैं उतना ईजी तरीके से इसको बताने का प्रयास करूँगा। तो चलते हमारे रिएक्शन के ऊपर। तो सबसे पहले हमारा रिएक्शन में करना क्या है कि हमको aldehyde या कीटोन लेना है। तो मैंने aldehyde एंड कीटोन को लेते समय हम लोग कोई भी, आ, हम कार्बोनिल कंपाउंड उसको कंसीडर कर सकते हैं और कार्बोनिल कंपाउंड के तौर पर ले सकते हैं, जो मैंने यहाँ पर लिया हो कि aldehyde एंड कीटोन। यहाँ पर अगर आर आ गया, दोनों आर अगर आ गए तो कीटोन हो जाएगा, और एक आर और एक एच है तो क्या हो जाएगा, aldehyde हो जाएगा। उसमें साइक्लोअल्किन भी हो स-, साइक्लो अल्काइल ग्रुप भी हो सकते हैं या फिर एरोमेटिक ग्रुप भी हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। और इस वजह से मैंने आर यहाँ पर नहीं लिखा। तो सबसे पहले क्या करना है कि जब इसमें एलिमिनेशन करना है अमोनिया के derivative के साथ, तो अमोनिया का मतलब क्या होता है, एन एच थ्री। तो एन एच थ्री में का हाइड्रोजन एटम जब रिप्लेस होता है तो उसको उसकी क्या बोलते हैं हम लोग, डेरिवेटिव्स बोलते हैं। वो हो सकता है कि अल्काइल derivative हो सकता है, अराइल derivative हो सकता है या अदर कुछ derivative हो सकते हैं। इसलिए मैंने ना अल्काइल अराइल कोई कंफर्म नहीं है कि अल्काइल होगा, अराइल होगा या अदर होगा, इसलिए मैंने वहाँ पर जेड एक सिंबल उसके लिए रिप्रेजेंटेशन दिया हो कि जेड एटम बोला, वो जेड एटम कुछ भी हो सकता है, वो अल्काइल ग्रुप भी हो सकता है, अराइल हो सकता है या फिर अदर भी ग्रुप्स वहाँ पर हो सकते हैं। तब जाकर के हमको एक C N C double bond N containing अपने को क्या मिलेगा, कंपाउंड मिलेगा।
अब C double bond N bonds वाला एक कंपाउंड मिलेगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इमाइन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, इमाइंस। और ये रिएक्शन आपको रिवर्सिबल नजर आ रही है। कैसे नजर आ रही है, रिवर्सिबल। ये रिएक्शन कैसी होती है, रिवर्सिबल होती है और वीक एसिडिक मीडियम के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है। और जब इसका जो प्रोडक्ट बनता है, ये जो आपको सामने दिखाई दे रहा है इमाइन, इसको हम चिप बेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, चिप्स बेस। तो चिप्स बेस की हमने टेस्ट पहले कर चुके हैं इस चैप्टर के अंदर में। aldehyde और ketone के डिटेक्शन के लिए हम लोगों ने चिप्स बेस की, सॉरी चिप्स बेस की हमने रिएक्शन कर चुके हैं गाइस, और उसमें हमने समझने का प्रयास की है कि चिप बेस यानी क्या होता है। तो सबसे पहले चलो मेथड को समझते हैं। मैं दो तरीके से आपको मेथड को समझाऊंगा, जो आपको बेनिफिट बेनिफिशियल लगे उसको आप लोग क्या करना, अंडरस्टैंड करके रखना। मैं एग्जांपल भी दो तरीके से बताऊंगा, मैं एक चार्ट वाइज बताऊंगा और एक आपको रिएक्शन वाइज बताऊंगा। आपको जो बेनिफिशियल लगता है वो, वो वहाँ पर क्या कर सके, वहाँ पर उसको क्या कर सकना, यूज करना। तो सबसे पहले अगर देखेंगे तो हम लोगों ने क्या लिया, अमोनिया की derivative ले ली। तो अमोनिया के derivative में मैंने एक हाइड्रोजन एटम अमोनिया में से मैंने क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया। एन एच थ्री होता है अमोनिया, मतलब एन एच टू। अब जेड वहाँ पर ले लिया, तो ये प्राइमरी अमाइन भी हो सकता है क्योंकि यहाँ पर आर भी आ सकता है, ए आर भी आ सकता है, इसलिए यहाँ पर कोई भी एटम है उससे मुझे लेन देन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से क्या होता है कि सबसे पहले ध्यान क्या रखना है अपने को कि यहाँ का डबल बॉन्ड क्या करना है, ब्रेक करना है। अब डबल बॉन्ड ब्रेक करना है तो कैसे करें, तो ये एक प्रॉब्लम वाली बात है। तो डबल बॉन्ड जब ब्रेक करते समय अपने को ध्यान रखना है कि ये जो ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन के पास में यहाँ का एक हाइड्रोजन देना है। तो मैं इसको ऐसा लिख दूँ, अगर मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूँ कि एन एच टू जेड को हम लोग क्या लिख सकते हैं कि एन एच लिख सकते हैं, और एन एच लिखने के साथ साथ हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक एच को बाहर निकाल सकते हैं और उसी एन को क्या दे सकते हैं, ऐसा जेड लिख सकते हैं। तो अब मैं बच्चों मैंने क्या बोला कि ये वाला एच किसके पास में गया, ऑक्सीजन के पास में गया, तो ये क्या बन गया, ओ एच बन गया। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि ये क्या बन गया, ओ एच बन गया, क्योंकि ये डबल बॉन्ड वाला मैंने एटम कहाँ लगा लिखा, नीचे लिखा। और फिर बाद में बचा हुआ एन एच और जेड का एटम, इतना ग्रुप, ये पूरा ग्रुप किसके पास में चला गया, कार्बन के पास में चला गया। किसके पास में, कार्बन के पास। तो कार्बन के पास में जाएगा तो एन डायरेक्टली अटैच हो जाएगा किसके ऊपर, कार्बन के ऊपर, क्योंकि कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव, नाइट्रोजन के ऊपर में पार्शियल निगेटिव, तो वो कार्बन से डायरेक्ट अटैच हो जाएगा। तो एन के साथ में आपको एच दिखाई दे रहा है और जेड भी दिखाई दे रहा है कि जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये वाला एच अगर मैंने इसको बाहर निकाल के लिखता तो नीचे लिखता तो आपको और अच्छे तरीके से समझ में आता। और एक बार इसको समझा देता, देखो रुको एक बार फिर से इसको समझ लेते हैं, एक बार फिर से इसको समझने का प्रयास कर लेते हैं। तो देखो गाइज मैं क्या कर रहा कि सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर इस एन एच टू जेड को मैं सेपरेट सेपरेट लिख रहा। मैंने क्या लिखा, ये जेड लिखा, ये एच लिखा और आपके पास में ये वाला क्या लिखा, एक एच लिखा। करेक्ट गाइज।
अब मुझे पता है, देखो ये जेड है और ये क्या है, ये एच है, ठीक है। अब यहाँ का एच किसके पास में गया, ऑक्सीजन के पास में गया। ऑक्सीजन के पास में गया तो क्या बन गया, ओ एच बन गया। क्या बन गया, ओ एच। तो बॉन्ड बीच में का क्या हो गया, टूट गया। डबल बॉन्ड जो था बीच में का ब्रेक हो गया। अब डबल बॉन्ड ब्रेक हो गया तो कार्बन के पास में एक वैलेंसी कम हो गई, ऑक्सीजन के पास में तो हाइड्रोजन आ गया, उसकी तो उसकी कमतरता जो थी वो पूरी हो गई। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ चला गया कि हमारे को प्रॉब्लम यहाँ आया कि अब मुझे कार्बन की वैलेंसी को पूरी करना है, तो कार्बन की जरूरत पूरी करने के लिए ये नाइट्रोजन के ऊपर में निगेटिव चार्ज होता है, इसके ऊपर क्या होता है, निगेटिव चार्ज, क्योंकि यह चार्ज हट गया ना। तो अब जाकर के ये जाकर के किससे अटैच हो जाएगा, कार्बन से जाकर क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। अब कार्बन से जाकर अटैच हो जाएगा तो एन डायरेक्टली कार्बन से अटैच आपको दिखाई दे रहा है, उसके साथ में एक हाइड्रोजन था जो हाइड्रोजन आपको नीचे में दिखाई दे रहा है, और जो जेड था वो जेड एटम भी आपको उसके साथ में अटैच दिखाई दे रहा है। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है बच्चों, इसके साथ में अपने को इसके बाद में कुछ भी नहीं करना है, एलिमिनेशन ऑफ वाटर करना है। एलिमिनेशन ऑफ वाटर मतलब बस कुछ नहीं, ये इतना ग्रुप यहाँ से क्या कर दो, एलिमिनेट कर दो। यहाँ से कार्बन के पास में से ओ एच निकाल दो, नाइट्रोजन के पास में से एच निकाल दो। अब दोनों के एडजेसेंट एटम से वन टू एलिमिनेशन जब होता है तो बीच में एक बॉन्ड इंक्रीज हो जाता है, तो आपको ये डबल बॉन्ड नजर आ रहा है इंक्रीज हुआ हुआ। और मैंने पहले ही बोला कि सी डबल बॉन्ड एन मतलब क्या होता है, वो बॉन्ड जहाँ पर आ गया तो उसको क्या बोलते हैं, इमाइन बोलते हैं। अब वो इमाइन डिपेंड करेगा जेड एटम के ऊपर कि वो इमाइन किस प्रकार से होगा, वो जेड एटम कौन सा है उसके ऊपर में वो डिपेंड करेगा आगे जा करके। तो ये एक तरीका था इसको समझने का, तो थोड़ा सा लेंदी था अकॉर्डिंग टू आपके बुक था ये तरीका जो आपके बुक के ऊपर में दिया गया। और इसको अगर शॉर्टकट में अगर मैं लिखूँ तो मैं इसको मैं प्राइमरी अमाइन के साथ में रिएक्ट करके आपको दिया, और मैं अगर मान के चलो कि मैंने कंसिडर किया कि जेड न लेते हुए मैंने क्या कर दिया, जेड न लेते हुए यहाँ क्या लिया, आर लिया। कोई गलत बात है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। अब मैं इसके बाद में इसको रिएक्ट कर रहा तो इसमें क्या कर रहा बेटा, देखो तो aldehyde एंड ketone का ग्रुप था तो मैंने ऐसा नहीं लिखते हुए खड़े में लिख दिया ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए अच्छा हो जाए। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर मैं डायरेक्टली प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर सकता हूँ, कुछ नहीं। सबसे पहले क्या करूँगा, ट्रिक्स के लिए बता रहा, मैकेनिज्म इसका अलग है बच्चों, हाँ ट्रिक्स के लिए बता रहा, मैकेनिज्म बहुत डिफरेंट है इसका, मैकेनिज्म की तरफ नहीं जाएंगे हम लोग। तो सबसे पहले क्या करना कि अभी यहाँ पर जो कार्बन एटम है उस कार्बन एटम के पास में अगर देखोगे तो कार्बन एटम को डायरेक्टली एन को क्या कर देना, अटैच कर देना। डायरेक्टली एन को अगर क्या कर दोगे, अटैच कर दोगे, तो डायरेक्टली एन वहाँ पर अटैच होने की वजह से सी और उसके बीच में एन आ जाएगा, और यहाँ का जो आर, फिर वो आर एन एच। तो क्या करो, कुछ मत करो, एक बार शॉर्टकट में इसकी ट्रिक्स याद रखो कि यहाँ का जो आर एन एच टू था, आर एन एच टू ऐसा ग्रुप था, सॉरी ये दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं फिर से इसकी इंक की चेंज कर देता।
चलो अब देख लेते हैं। तो मैंने क्या बोला कि आर एन एच टू, तो बच्चों कुछ मत करो कि आर एन का ग्रुप, ये आर एन का ग्रुप डायरेक्टली किसके साथ में अटैच करो, कार्बन के पास में लाओ। कार्बन के पास में आर एन का ग्रुप लाओगे बच्चों, तब जाकर के ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के क्या चला जाएगा, बाहर चला जाएगा, और वो ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के बाहर किसके साथ में कंबाइन हो जाएगा, एच टू के साथ में। तो एच टू आपको बाय प्रोडक्ट में दिखाई दे रहा है। अब बचा क्या, एन और सी के बीच में सिंगल बॉन्ड बनेगा, लेकिन कार्बन को भी एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन है तो एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो फिर इनके बीच में कार्बन और एन के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये ऐसा शॉर्टकट इसके लिए ट्रिक्स है, ये शॉर्टकट भी आप इस तरीके से बना सकते हो। आप यहाँ जेड कंसीडर कर सकते हो, तो आप इसी तरीके से शॉर्टकट भी बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है बच्चों। आई होप कि आपको ये मेथड समझ में आई होगी। लेकिन ये तो था नॉर्मल कॉन्सेप्ट, लेकिन अगर मैं इसको बोलूँ, अगर कॉन्सेप्ट वाइज अगर बताऊँ, जो मैंने अभी जो सेकंड रिएक्शन बताया, तो इसमें मैंने क्या किया आपको दिखाई दे रहा है। देखो पहले क्या किया मैंने, देखो मैंने क्या किया वो भी आपको बताया यहाँ पर। मैंने क्या किया, कार्बोनिल कार्बन एटम के पास में मैंने क्या कर दिया, एन को लेके गया, ओ देखो convert O on the carbonyl, carbonyl into N, मतलब ओ को मैंने किस में कन्वर्ट किया, एन में कन्वर्ट किया, तो ओ के जगह पर कौन आ गया, एन आ गया। बस शॉर्टकट ट्रिक्स, अगर मैं शॉर्टकट ली बोलूँ तो। फिर उसके बाद में कुछ नहीं करना, उसके बाद में अब ये ऐसा बन जाएगा, इमाइन का ग्रुप बन जाएगा। अब इमाइन के पास में क्या करना, ऐड करना कि आर एन एच टू में का, आर एन एच टू में का जो क्या था, आर ग्रुप इंटू अमाइन, मतलब बस कुछ नहीं करना है, इस आर को एन के पास में क्या कर देना है, ऐड कर देना है, बस आपका इमाइन यहाँ पर क्या हो जाएगा, बन जाएगा। तो ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, मैं ये जो बताया आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बताया, थोड़ी मेथड ऑड ऑड थी और इस वजह से अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने ये चीज़ आपको बताया बच्चों। अब इसकी डेरिवेटिव्स को ले लेते हैं कुछ चीज़ें। तो मैंने देखो प्राइमरी अमाइन के साथ में लिया तो मैंने मिथाइल अमाइन लिया, तो मिथाइल अमाइन लिया तब जा कर के देखो डायरेक्टली अटैचमेंट मैंने आर को अल्काइल ग्रुप को देखो मैं एन के पास में अटैच कर दिया, बाकी का ग्रुप जैसे का वैसा, और ऑक्सीजन के पास में मैंने क्या लगा दिया, एन लगा दिया, वाटर एलिमिनेट होता है यहाँ भी, ठीक है, मैंने लिखा नहीं। फिर उसमें बाकी देखो हाइड्रोक्सिल अमाइन लिया, तो हाइड्रोक्सिल अमाइन मतलब क्या होता है, ओ एच और एन एच टू। तो अब क्या करना है, सिंपल, मुझे आर के जगह पर जो ग्रुप था, आर के जगह पर जो ग्रुप था वो मुझे किसको अटैच करना है, यन से। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ का यन पहले अटैच कर दूंगा ओ के जगह पर, ओ के जगह पर यन दिखाई दे रहा है, और ओ एच फिर उस यन को क्या कर दूंगा, अटैच कर दूंगा, क्योंकि एन एच टू का एच टू और यहाँ का ये ओ एच टू ओ बाहर। फिर उसके बाद में मैंने क्या कर दिया, हाइड्राजाइन लिया। हाइड्राजाइन का मतलब क्या होता है, दो एन एच टू के एटम, जो एन एच टू के ग्रुप होते हैं आपस में कंबाइन हो जाते हैं। तो हाइड्राजाइन की रिएक्शन करूंगा तो देखो जब भी ये मैंने हाइड्रोक्सिलामाइन लिया तो ऑक्सिम्स बना, हाइड्राजोन को, हाइड्रा, हाइड्राजाइन को रिएक्ट करूंगा तो हाइड्राजोन बनेगा। तो सबसे पहले क्या करूंगा, N H two N H two को रिएक्ट किया तो एन एच टू का ग्रुप जैसे का वैसा दो मिनट के लिए रखो ये, और दूसरे वाले के पास का एन ओ के पास मिलाओ, ओ को हटा दो। अब एच टू ओ, क्योंकि ये बचा हुआ है एच टू, इधर का बचा हुआ एच टू और ओ, एच टू बाहर, और फिर एन के पास में जो यहाँ आ जाएगा ओ के जगह पर एन आपको दिखाई दे रहा है, और फिर एन एच टू का दूसरा वाला लगा दो, क्योंकि ये पहला वाला ग्रुप हमेशा क्या करना है, सीधे सीधे एन को अटैच कर देना है। फिर मैंने सेमी कार्बाजाइन, तो सेमी कार्बाजाइन में क्या होता है कि एक सेंट्रली कार्बोनिल ग्रुप होता है और एक साइड में एन एच टू और दूसरे साइड में एन एच एन एच टू का ग्रुप अटैच होता है। तो इसमें कुछ नहीं, तो अब क्या करना है, तो ये वाला ग्रुप जैसे का वैसा, तो ये वाला देखो, मैं एक साइड का पूरा एटम ये एन लगाना है, देखो एन, एन सिर्फ, हाँ सेकंड वाले का एन एच टू में का सिर्फ क्या करना है, एन मैंने डायरेक्टली अटैच कर दिया। अब बाकी बचा हुआ इधर का जितना ग्रुप था पूरा बचा हुआ वो मैंने एन को अटैच कर दिया, तो एन एच क्या बन गया वो N H, N H two, N H, C double bond O और एन एच टू, उल्टा करके थोड़ा सा क्या कर दिया, अटैच कर दिया। तो इस तरीके से आप सेमी कार्बाजोन का भी क्या कर सकते हो, फॉर्मेशन कर सकते हो। ऐसे अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैंने इसके लिए और मेथड आपके लिए दिया हो, आपको और नीचे में दिया हो, मैंने एक चार्ट बना करके दिया हो जो आपके अकॉर्डिंग टू बुक है। इसके अंदर में, इस चार्ट के अंदर में देखो मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सबसे पहले देखो मैं यहाँ पर aldehyde और ketone, तो मैंने यहाँ आर जो लिया हो बच्चों, ये आर एच भी हो सकता है, तो आर क्या हो सकता है, आर भी हो सकता है, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आर, आर डैश आर जो भी है एच हो सकता है या फिर आर भी हो सकता है, ये aldehyde और ketone का मैंने यहाँ पर मेंशन किया हो चार्ट के अंदर। तो इसमें पहले देखो मैंने हाइड्रोक्सिल अमाइन मतलब एन एच टू ओ एच, जिसको मैंने क्या बोला था, हाइड्रोक्सिल अमाइन को जब भी ऊपर मैंने दूसरा नाम दिया था, मैंने क्या बोला था उसको, हाइड्रोक्सिल अमाइन ही बोला था शायद मैंने भी। चलो तो हाइड्रोक्सिल अमाइन को अगर देखेंगे तो रिएक्ट किए तो एच टू ओ बाहर गया, और मैंने कैसे गया बता चुका हूँ, तो ऑक्सीजन बना। तो बस कुछ नहीं, यहाँ मैंने वहाँ क्या किया था, ये आर नहीं दिया था, यहाँ दोनों आर दिया, सेम कॉन्सेप्ट हाइड्रोक्सिल के, लेकिन एक कॉन्सेप्ट मैंने ऐड किया यहाँ फिनाइल हाइड्राजाइन का। फिनाइल हाइड्राजाइन में क्या होता है कि यहाँ पर हमको एक फिनाइल का ग्रुप लेना पड़ता है, तो फिनाइल का ग्रुप लोगे तो आपको पता है बच्चों एन एच टू का ग्रुप इस साइड में, तो एन एन एच टू में का एन वहाँ अटैच होगा कार्बोनिल कार्बन के साथ, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है एन एन एच टू में का है, और बाकी का N H C six H five जैसे का वैसा उधर अटैच हो जाएगा। और सेमी कार्बाजाइड तो मैंने बात, सेमी कार्बाजाइड है यहाँ, सेमी कार्बाजाइड का भी सेम कॉन्सेप्ट मैंने दिया, देखो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सेमी कार्बाजाइड को रिएक्ट किया, सेमी कार्बाजोन बना। और एक नया है डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन का फॉर्मेशन, तो डाइनाइट्रोफिनाइल का मतलब हाइड्राजाइन से वो उसका फॉर्मेशन होगा। तो इसमें आपके सामने स्ट्रक्चर है, एन ओ टू के ग्रुप वन टू पे अटैच हो जाते, टू फोर पे, टू फोर पे किसका ग्रुप हो जाएगा, नाइट्रो ग्रुप अटैच हो जाएगा। और आपको एन एच टू, ये वाला एन एच टू स्टार्टिंग वाला एन एच टू जो आपको दिखाई दे रहा है, तो ये एन एच टू में का एन, बाकी का इधर का ग्रुप उसको सीधे सीधे एन को अटैच हो जाएगा, तो आपके पास में टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन बन जाएगा।
तो ये थी तुम्हारी मेथड्स और इस प्रकार से आप लोग इसको कॉन्सेप्चुअल बार बार देखना कैसा क्या हो रहा है, कौन सा आइटम कहाँ से निकल रहा है, कहाँ जा रहा है, इसके ऊपर में थोड़ा सा क्या करना, फोकस करना। बस कुछ नहीं करना है बच्चों, एन एच टू में का एन क्या करना है, सीधे ओ के जगह पर लाना है। बार बार बता रहा हूँ शॉर्टकट ट्रिक्स। और दूसरा वाला जो ग्रुप होता है, जो दूसरा वाला ग्रुप होता है उसको सीधे सीधे जा करके उस एन को क्या कर देना है, अटैच कर देना है। अब एन एच टू इस साइड में भी हो सकता है, एन एच टू इस साइड में भी हो सकता है। तो आपको जहां एन एच टू दिखे उसमें का एन डायरेक्टली ओ के पास में लाना है और बचा हुआ ग्रुप पूरा उस एन के पास में क्या कर देना है, अटैच कर देना है और एलिमिनेशन करना है किसका, एच टू का। और रिएक्शन बनाते समय वाटर को बाहर दिखाना है आप लोगों को, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना है बच्चों। I hope कि आपको समझा होगा। तो इस पे से आपके लिए मैं थोड़े से दो तीन होमवर्क देना चाहूँगा आपको। तो सबसे पहले बच्चों आपको क्या करना है कि सबसे पहला होमवर्क ध्यान से सुनिएगा, कल के लेक्चर में थोड़ा सा होमवर्क फंबल हुआ था मेरा, क्योंकि मैंने एक चीज़ का होमवर्क दो बार बोल दिया था, तो ये फंबल हुआ था, लेकिन आज नहीं होगा। तो सबसे पहली बात, अगर मेरा पहला होमवर्क है, आपको एसिटल डॉक्सिम्स का फॉर्मेशन करना है। अब एसिटल डॉक्सिम्स का फॉर्मेशन करना है तो अब इनमें से कौन सी मेथड लगेगी वो आपको डिस्कस करना है, और रिएक्शन वाइज बनाना है, चार्ट वाइज नहीं, और एलिमिनेशन दिखाना है वाटर का मुझे, ठीक है। और हो सके तो मैं किसी को कॉल करके पूछ भी सकता हूँ कि आपने रिएक्शन किस तरीके से बनाए और आपको किस तरीके से समझ में आया। तो इसके लिए ध्यान दीजिएगा, रेडी हो जाइएगा कि इसको मैं कैसे बना रहे हो, समझाते भी आप लोगों को आना चाहिए। मैं आपका ऑडियो भी मंगवा सकता हूँ कि आपने क्या किए, इसको समझा क्या, इसके लिए मैं ऑडियो भी मंगवा सकता हूँ, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो पहला मैंने होमवर्क बोला कि एसिटल डॉक्सिम्स का आपको फर्स्टली क्या करना है, फॉर्मेशन करना है। दूसरा होमवर्क आपको है कि सेमी कार्बाजोन ऑफ साइक्लोहेक्सेन, लिख लीजिएगा अपने पास में। पहला होमवर्क एसिटल डॉक्सिम्स का बनाना है। दूसरा होमवर्क आपको है कि सेमी कार्बाजोन ऑफ साइक्लोहेक्सेन को आपको बनाना है, लिख लिए। अब तीसरा होमवर्क लिखो, आपको क्या करना है कि आपको two four dinitrophenyl hydrazone of acetaldehyde, two four dinitrophenyl hydrazone of acetaldehyde का फॉर्मेशन करना है। और नेक्स्ट ला नेक्स्ट होमवर्क आपको ये है कि आपको क्या करना है कि आपको ये शायद चौथा होमवर्क होगा मेरा, चौथा होमवर्क आपके लिए ये है, सॉरी, तो इसमें आपको क्या करना है कि two methyl hexanal and ethyl amine, two methyl hexanal and ethyl amine की क्या करना है आपको, रिएक्शन करना है और इससे आपको इमाइन बनाना है। क्या बनाना है, इमाइन। ये आपका चौथा होमवर्क। आपका पांचवा होमवर्क ये है कि आपको आपको कुछ नहीं करना है, आपको एसीटोन फिनाइल हाइड्राजोन बनाना है। क्या बनाना है? एसीटोन फिनाइल हाइड्राजोन का फॉर्मेशन करना है। ये आपके हो गए फाइव होमवर्क्स और आपको इन फाइव होमवर्क्स को जल्द से जल्द बना करके देना है बच्चों। और आपसे आपको वीडियो कैसा लग रहा है, क्या लग रहा है, आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही, ये भी कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलना है। Thank you so much guys for watching this video, thank you so much. Next video के लिए हम मिलेंगे कल, नेक्स्ट वीडियो अपने केमिस्ट्री का लेंगे, इसके बाद में बायो का एक वीडियो आपको बैक टू बैक मिलेगा। Thank you so much guys.